हेलो फ्रेंड्स, welcome. तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएँ। आइए जब हम बात करने जा रहे हैं रेलवे भर्ती परीक्षाओं को लेकर बहुत तमाम तरह की जो बातें आ रही हैं उसके बारे में, और साथ ही साथ सबसे बड़ा जो अभी क्वेश्चन उठ रहा है, अभी आप देखेंगे कि पार्लियामेंट का जो सेशन हुआ है उसमें खासकर रेलवे मिनिस्ट्री में जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं खासकर आरआरबीज़ के द्वारा, उसको लेकर जो है कि काफ़ी चर्चा हुई है। अभी हाल के जो पार्लियामेंट सेशन चल रहे हैं उसमें काफ़ी चीज़ें हो रही है। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि क्या क्या स्टेटमेंट्स दिए जा रहे हैं और कितनी वैकेंसीज़ कितनी वैकेंसीज़ जो बैकलॉग्स हैं उसके बारे में हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताएंगे। तो सबसे पहले जो अभी हाल फिलहाल में रेलवे बोर्ड के जो सॉरी रेलवे जो मंत्री हैं उनका एक बयान छपा है, Eastern Railway में इसको ट्वीट किया गया है और उसमें ये इनका स्टेटमेंट ये है कि रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा कोई परीक्षा परिणाम को रोका नहीं गया है। मतलब बहुत सारे लोग ये कह रहे थे पार्लियामेंट में कि जानबूझ कर उसको रोका गया है, जानबूझ कर डिले कर किया गया है उसके रिगार्डिंग में। तो देखिए इसमें इन्होंने कहा है कि गैर तकनीकी जो एनटीपीसी सहित रेलवे भर्ती परीक्षा आयोजित के, के लिए कोई परीक्षा परिणाम जो है कि रोका नहीं गया है। ठीक है, राज्यसभा में एक सवाल के लिखित जवाब में उन्होंने कहा कि एनटीपीसी की परीक्षा भर्ती बोर्ड द्वारा कोई परीक्षा परिणाम नहीं रोका गया गया। ज्ञात हो कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले बिहार व उत्तर प्रदेश के विभिन्न स्थानों पर एनटीपीसी पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया के विरोध में जो हंगामा आपको पता ही हुआ है, और वर्ष 2017-18 और 18-19 के दौरान रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा विभिन्न समूह ग और लेवल वन के पदों की कुल संख्या के जो रिक्तियां हैं उसके लिए जो है कि लगभग ये जो जारी, मतलब वही एनटीपीसी की जो लगभग आप ले और ये दोनों मिला के ग्रुप डी मिला के जो एक लाख तैंतालीस हज़ार की प्रक्रिया चल रही है। ठीक है, और इसके बाद रेलवे मंत्री बताया कि इसके अलावा रेलवे सुरक्षा बल और रेलवे सुरक्षा की विशेष बल ने भी चार रोजगार अधिसूचनाओं के अंतर्गत कुल दस हज़ार पाँच सौ अड़सठ रिक्तियों की भर्ती की प्रक्रिया भी पूरी कर ली है, जिसमें 2016-17, 2020-21 के बीच जो है कि लेवल वन और सुरक्षा संबंधी कुल दो लाख उम्मीदवारों को रेल में नियुक्ति के लिए पैनलबद्ध किया गया है। मतलब ये वो उसमें दो तीन कैटेगरी थी, उसमें एक पीछे की ग्रुप डी एल पी वगैरह हुआ था, उसको लेकर ये सारा कुछ ऐसा जुड़वा है। लेकिन अगर आप देखें तो एग्ज़ाम का तो ड्यूरेशन और जो टाइमिंग हो तो डिले हो ही रहा है, लेकिन इसके अलावा भी एक बहुत ही अभी उसमें रिक्तियों के खिलाफ जो भी एक आ, मतलब आया है जो सारा रिकॉर्ड आया है वो काफ़ी चौंकाने वाला है। आप देखेंगे कि बहुत ही ज़्यादा रिक्तियाँ आपको है रेलवे में। सवाल है कि अभी जो ये वैकेंसीज आई हैं, आपको 19-20 में कोई वैकेंसी नहीं आई, 20-21 में भी कोई वैकेंसी नहीं आई और 20-22 में भी नहीं आएगी, क्योंकि लगातार ये जो वैकेंसी ही चल रही है सत्रह अठारह के आसपास जो वैकेंसी आनी थी जो एनटीपीसी और ग्रुप डी की, वही अभी तक उसी का अभी तक कुछ नहीं हुआ है। अब देखिए इसमें जो है कि बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स में इस चीज़ों को दिया गया है कि रेलवे की नौकरियों के लिए यूपी के बाद सबसे अधिक आवेदन बिहार से, और सांसद सुशील मोदी ने रेल मंत्रालय से पाँच बिंदुओं पर जानकारी मांगी थी। और बात हुई थी कोटिवार रिक्ति कितने कितने कहाँ कहाँ हैं, तो देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको मध्य रेलवे, सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पर उत्तर रेलवे और ये हाँ सबसे ज़्यादा आपको वैकेंसीज अगर आज के डेट में देखी जाए, यहाँ पर देखें सबसे अधिक रिक्त पदों की संख्या उत्तर रेलवे में है सैंतीस हज़ार चार सौ तैंतीस, ठीक है, सैंतीस हज़ार चार सौ तैंतीस रिक्तियाँ हैं। उसके बाद मध्य रेलवे में है सत्ताईस हज़ार आठ सौ तैंतालीस रिक्ति है और लगभग पश्चिम रेलवे में भी छब्बीस हज़ार के आसपास आपकी रिक्ति है, ठीक है। वर्तमान में करीब एक लाख चालीस हज़ार सात सौ इकतीस रिक्तियों को भर जाना, इसमें ग्रुप डी और एनटीपीसी के स्नातक के माध्यम से एक लाख उनचालीस हज़ार पद भरे जाएंगे, ठीक है। इन पांच बिंदुओं पर उन्होंने जवाब मांगा था। और अब देखिए कि सैंक्शन स्ट्रेंथ कितना है टोटल रेलवे में अभी के वर्तमान हिसाब से। देखिए टोटल कितना है राजपत्रित यानी कि गैजेटेड जो ऑफिसर्स होते हैं उनका सत्रह हज़ार आठ सौ चौरानवे है और अराजपत्रित है टोटल आपका चौदह लाख अट्ठासी हज़ार चार सौ पाँच। और टोटल कितने हैं संख्या में पंद्रह लाख के आसपास आपको जो है कि टोटल स्ट्रेंथ है टोटल, ठीक है। जिसमें कि आप देखेंगे कि दो हज़ार उन्नीस में कितने भर्ती हुई हैं उसको दिखा रहा है यहाँ पर। 2019 का जो पैनल बद्ध हुआ है उसमें 2019 में आपको 16,500 हुआ था, 2020 में एक लाख छब्बीस हज़ार है और 2021 में पैंतालीस सौ चौंतीस, यानी टोटल एक लाख अड़तालीस हज़ार पर की प्रक्रिया हुई है या हो रही है। और सेवानिवृत्ति का भी एक जो एक क्रम देखेंगे तो आपको बहुत ही ये आपको समझ में आएगा कि कितना ज़्यादा समस्या है। सेवानिवृत्ति में अगर आप देख पाएंगे तो यहाँ पर आप देखिएगा कि साल 2019 में बासठ हज़ार के आसपास जो है कि लोग रिटायर हुए, 20 में भी बासठ हज़ार के आसपास रिटायर हुए, 21 में छप्पन हज़ार रिटायर हुआ है, 22 में लगभग इकतालीस हज़ार लोग को रिटायर होना और 23 में 2023 की बात करें तो लगभग छत्तीस हज़ार पाँच सौ इकसठ लोग को रिटायर होना है। तो आप देख सकते हैं जिस हिसाब से वैकेंसी को लाना चाहिए, इम्पैनल्ड करना चाहिए, उस हिसाब से जो है कि भरा नहीं जा रहा है। और रिटायरमेंट की अगर ग्रोथ देखेंगे तो आने वाले विगत इस साल और अगले साल मिला के ही लगभग सतहत्तर अठहत्तर यानी अस्सी के आसपास लोग रिटायर्ड हो रहे हैं। अब आप सवाल ये है कि 2020 में भी कोई वैकेंसी नहीं आई, 21 में भी नहीं आई और 22 में भी नहीं आई, क्योंकि अभी ये पुरानी वाली वैकेंसी तो पहले ख़त्म हो और इसको पूरा होने में कम से कम दो तीन साल तो लग ही जाएगा, इसमें कहीं से कोई शंका वाली कोई बात नहीं। तो अब सवाल ये है कि इतना बैकलॉग होते जाएगा और जब रिक्तियाँ इस तरह की रहेगी तो रेलवे का जो कार्य कार्य जो उनका करने का तरीका है, जो जो स्ट्रेंथ होना चाहिए, जिस हिसाब से जिस गति में काम होना चाहिए, उस पर तो ब्रेक लगना तय है। और इसलिए देखेंगे कि रेलवे में भी बहुत ज़्यादा जो चीज़ें अब प्राइवेटाइज की तरफ मुड़ रही है, प्राइवेटाइज हो रहा है क्योंकि चीज़ों को रोक के नहीं रखा जा सकता है। जो रेलवे की सेवाएँ हैं वो बंद नहीं की जा सकती, उसको कंटिन्यू आपको करना है। और अगर रेगुलर नहीं है तो सिंपल तो सीधे सीधे लोग कॉन्ट्रैक्ट में या प्राइवेटाइज से जो भी आपको चीज़ें मुहैया कराई जाएगी उसको वो ज़रूर लेंगे। इसमें फ़ायदा यही होता है सरकार को कि कम पैसे में, यानी सोलह सत्रह अठारह हज़ार में दे के आप आराम से उससे काम करवा लीजिए, जितना काम कराना है करवा लीजिए, और वे कॉन्ट्रैक्ट वाले लोग होते हैं वो आपसे ज़्यादा सवाल भी नहीं करते। तो सबसे बड़ा यही क्वेश्चन है कि आखिर इतने सारे पदों को कब तक भरा जाएगा, और जिस तरह से रिटायरमेंट हो रही है तब तो और मुश्किल होने जा रहे हैं, क्योंकि एक एक वैकेंसी को पूरा करने में अगर दो तीन साल लगेंगे तब तो फिर जितना वैकेंसी को फिल करेंगे उससे ज़्यादा तो फिर ऑलरेडी खाली हो जाएगी। अगर इन्होंने एक लाख चालीस हज़ार खाली हुआ तो आने वाले विगत साल में उसके आधे, लगभग आधा से भी ज़्यादा ऑलरेडी खाली हो जाएगा, रिटायर हो जाएंगे लोग। तो कहीं ना कहीं अपने आप में ये चीज़ें चौंकाने वाली कि आखिर रेलवे इसको कैसे क्या कंडक्ट करवाएगा या कैसे क्या होगा। तो देखिए अब जो भी अपडेट आएगा आपको बताएंगे। इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching and best of luck.